सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग जैन दर्शन में जानते हैं कि सत्य एवं गुण और पर्याय क्या है, तो समझते हैं जैन दर्शन में। चलिए देखे जाए। जो जैन दार्शनिक है, वस्तु के संबंध में उसके अनेक गुणों को प्रकट करता है। किसी भी वस्तु में अनंत गुण धर्म होते हैं। एक ही वस्तु के संबंध में दृष्टि अवस्था आदि भेदों के कारण भिन्न भिन्न विचार सत्य हो सकते हैं। प्रत्येक व्यक्ति का वर्णन उसका अपना दृष्टिकोण है। वस्तु के निषेधात्मक गुण उसकी अनंतता की सूचना देते हैं। इसी कारण जैन धर्म में अनंत धर्मक वस्तु के सिद्धांत की स्थापना हुई है। जैन जो हैं, जैन, उनका कहना है कि जितने व्यक्ति संसार में हैं, अगर वो किसी वस्तु को देखते हैं तो सबका मत अलग-अलग होता है। मान लीजिए आपने किसी चीज़ को देखा जो कि एकदम सटीक नहीं है, आपको नहीं पता, तो कहते हैं ना ये तो लग रहा है अनुनार में देख रही तो बिलार है क्या, नहीं शेर का बच्चा है क्या। सबका अपना अपना माइंड होता है और उस चीज़ में, उस चित्र में अलग-अलग तरह के विचार रखे रहते हैं। तो वही कहते हैं कि हर व्यक्ति का अपना दृष्टिकोण होता है, उस दृष्टिकोण के आधार पे वह वस्तु का वर्णन करते हैं। इसलिए हर एक वस्तु में अनंत धर्म गुण होते हैं, यह कहना है। जगत में अनेक वस्तुएं हैं और प्रत्येक वस्तु में अनेक धर्म विद्यमान हैं। वस्तु के बारे में हमें भिन्न भिन्न प्रकार का ज्ञान प्राप्त होता है। इससे सिद्ध होता है कि वस्तुओं में अनेक धर्म हैं। ऐसे उदाहरण अप्राप्य हैं जिनमें परस्पर विरोधी गुणों का भी किसी वस्तु के साथ संबंध स्थापित न किया जाए। आप देखे होंगे कि अच्छा और बुरा, सीधा और उल्टा, ऐसे गुण आपको मिल जाएंगे। ऐसा हो ही नहीं सकता कि सीधा और उल्टा न मिले। हर चीज़ में कहीं गलत तो कहीं सही, कहीं सीधा तो कहीं उल्टा, कहीं काला तो कहीं सफ़ेद, जरूर विपरीत जरूर मिल जाते हैं। और जितने लोग हैं सबका अलग-अलग विचार होता ही है। तो इस प्रकार से जितने वस्तुएं, अनंत वस्तुएं हैं और अनंत वस्तुओं की अनेक गुणधर्म हैं और एक वस्तु में ही अनंत गुणधर्म विराजमान होते हैं, ना कहना है। वस्तु में अनंत धर्म विद्यमान होते हैं। कोई व्यक्ति एक वस्तु के सभी धर्मों को नहीं जान सकता, केवल केवली ज्ञान प्राप्त व्यक्ति ही उसे जान सकता है। इन्हें कहना है कि जो वस्तु में होते हैं अनेक गुणधर्म होते हैं, आप अनेक गुणधर्मों को नहीं जान सकते, कोई साधारण व्यक्ति नहीं जान सकता है। सिर्फ उन सारे गुणधर्मों को क्यों केवली इनमें होता है, जो ज्ञान प्राप्त व्यक्ति होता है, केवली कहा जाता है जैन दर्शन में, वो केवली ही बता सकता है।
जैन धर्म के अनुसार प्रत्येक पदार्थ में सत और असत दोनों ही अंश विद्यमान रहते हैं। एक वस्तु अन्य गुणधर्म की होती है, दूसरे रूप में रूपांतरित हो सकती है। रूपांतरित वस्तु अन्य वस्तु में बदल सकती है। जैन दर्शन उत्पाद, नाश और नित्यता से युक्त पदार्थ को सत मानते हैं। जो पदार्थ या वस्तु ऐसी नहीं है उसे असत मानते हैं। ना कहना में अगर कोई वस्तु है तो उसका नाश भी होगा, वो नित्य भी होगा और उत्पन्न भी होगा, वही सत्य है। ऐसा कुछ नहीं जिसमें ये सब गुण नहीं, वो असत है। यह कहना में वस्तुओं के अनंत धर्म होते हैं। धर्म किसी धर्मी का होता है। धर्मी में जो लक्षण पाया जाता है उसे धर्म कहते हैं। धर्मी का दूसरा नाम द्रव्य है। प्रत्येक द्रव्य में दो प्रकार के धर्म होते हैं, स्वरूप या नित्य धर्म, आगंतुक या पर्वत होते पर्वत परिवर्तनशील द्रव्य बोलते हैं या धर्म। स्वरूप धर्म वे होते हैं जो द्रव्य में सदा विराजमान होते हैं। उदाहरण स्वरूप चैतन्य आत्मा का स्वरूप धर्म है। आगंतुक धर्म द्रव्य में सदा वर्तमान नहीं रहते, आते जाते रहते हैं। जैन दार्शनिक स्वरूप धर्म को गुण कहते हैं तथा आगंतुक धर्मों को पर्याय कहते हैं। इस प्रकार द्रव्य वह है जिसमें गुण और पर्याय होते हैं। जो द्रव्य के बारे में, द्रव्य में गुण और पर्याय होते हैं। गुण का मतलब जो हमेशा विराजमान है, पर्याय का मतलब बदलता रहता है। समझ में आ गया ना? वो आगंतुक हो जाता है, आता और जाता रहता है। गुण जो होते हैं ना उसमें विराजमान रहेंगे धर्म में। थोड़ा सा देखते हैं कि जीव क्या है। तो देखिए, जो जैन दर्शन है वो जीव शब्द का जो प्रयोग किया वो आत्मा के लिए किया। जो आत्मा आत्मा होता है, जैन दार्शनिक आत्मा के लिए जीव द्रव्य का प्रयोग किया है। कहता है कि जैन दर्शन में जीव को एक चेतन द्रव्य माना गया है। चैतन्य जीव का मूल लक्षण है। यह जीव में सदैव विद्यमान रहता है। चैतन्य के अभाव में जीव की कल्पना भी नहीं की जा सकती। जैन दर्शन में जीव को परिभाषित करते हुए कहा गया है कि चेतना लक्षणों जीव, मतलब जिसमें चेतना है वही जीव है। चेतना का लक्षण जीव है, जीव का लक्षण ही चेतना है। जैन दार्शनिकों के जीव संबंधी विचार न्याय वैशेषिक के आत्मा विचार से भिन्न है, क्योंकि न्याय वैशेषिक के अनुसार आत्मा स्वभावतः चैतन्य से रहित है। जब आत्मा का संपर्क पांच इंद्रियों तथा मन से होता है तो आत्मा में चैतन्य का संचार होता है। अतः स्पष्ट है कि न्याय वैशेषिक में चैतन्य को आत्मा का आगंतुक गुण माना गया है। जो न्याय वैशेषिक दर्शन है उसमें जो चेतना है इसको माना गया कि चेतना आत्मा में बाहर से आती है, जब किसी वस्तु संपर्क होता है तब उसमें चेतना आती है। परंतु जैन दर्शन चेतना को आत्मा का स्वभाव मानते हैं, और लेकिन जैन जो ये जैन दर्शन है ये कहता नहीं, चेतना तो स्वभाव होता है आत्मा का।
चैतन्य जीव में सर्वदा अनुभूति रहने के कारण जीव को प्रकाशमान माना गया है। तथा कहा गया है कि वह अपने आप को प्रकाशित करता है, साथ ही अन्य वस्तुओं को भी प्रकाशित करता है। जैन दार्शनिक जीव को नित्य मानते हैं, जबकि शरीर को नाशवान। जीव और शरीर की इस विभिन्नता के अतिरिक्त दूसरी विभिन्नता यह है कि जीव आकार विहीन है, जबकि शरीर आकार युक्त है। जैसा कि हम लोग देखते भी हैं कि जो जीव होता है उसका कोई आकार नहीं होता और शरीर का आकार होता है। आपने देखा होगा मनुष्य का एक शरीर का आकार है, हाथी का अलग है, चींटी का अलग है, कुत्ते का अलग है, बिलार का अलग है, लेकिन जीव आत्मा का कोई आकार नहीं होता है। यह जिस शरीर में प्रवेश करता है वही बन जाता है, वही आकार ग्रहण कर लेता है। जैसा कि पानी को देखिए आप है, पानी को पाइप डालेंगे तो पाइप का रूप, लोटे में डालेंगे तो लोटे का रूप, बाल्टी में बाल्टी का रूप, पानी तो जिसमें जाता है उसी का रूप धारण कर लेता है ना। ठीक समझ लीजिए आत्मा का कोई आकार नहीं होता। ठीक उसी तरह जिसमें गया उसी का रूप धारण कर लिया, वही वो कहलाने लगता है, बिल्ली है, कुत्ता है। ठीक है। जैन दार्शनिकों के अनुसार जीव का अपना कोई आकार नहीं होता, किंतु वह जिस शरीर को धारण करता है उसी के अनुरूप आकार ग्रहण कर लेता है। जैसे प्रकाश का अपना कोई आकार नहीं होता, किंतु जिस कमरे में वो प्रकाशित होता है उसी कमरे का आकार ग्रहण कर लेता है। शरीर के आकार में अंतर होने के कारण जीव के भी भिन्न भिन्न आकार हो जाते हैं। जैनों का यह मत है कि आत्मा का विस्तार संभव है, अन्य दार्शनिकों को भी मान्य है। इस विचार को प्लेटो और अलेक्जेंडर ने भी अपनाया है। उल्लेखनीय है कि जीव के विस्तार और जड़ द्रव्य के विस्तार के भेद में, मतलब क्या है इसमें भेद है, जीव का विस्तार शरीर को घेरता नहीं है, बल्कि शरीर के समस्त भाग में अनुभव होता है। आपने देखा होगा, इसने कहा है कि जो जीव है ये जब किसी शरीर में प्रवेश करता है, मतलब आत्मा जब प्रवेश करता है तो उसको घेरता नहीं, इसकी एक एक अंग में विराजमान होता है। आपने देखा होगा शरीर का कोई भी अंग आप टच कीजिए वो अनुभव जाता है कि मेरे शरीर को यहाँ टच कर रहा था। इसका कहना है कि जो ये पूरे शरीर के एक एक अंग, छोटा चाहे कुछ भी हो, उसमें क्या होता है, मौजूदगी दर्शाता अपना है, वहाँ पर ये विराजमान हो जाता है। इसके विपरीत जड़ द्रव्य स्थान को घेरता है। जड़ द्रव्य मतलब जो पदार्थ है, जहाँ पर एक जड़ द्रव्य का निवास है वहाँ पर दूसरे जड़ द्रव्य का प्रवेश पाना असंभव है, परंतु जिस स्थान में एक जीव है वहाँ दूसरे जीव का समावेश हो सकता है। ठीक उसी प्रकार जैसे एक कमरे में दो प्रकाश, दो बल्ब जल सकती है। आपने देखा होगा अगर एक दीवार खड़ी तो उसी दीवार में दूसरी दीवार आप खड़ी नहीं कर सकते हैं, थोड़ा सा स्थान चाहिए। लेकिन आप देखेंगे एक कमरा में एक बल्ब जलाइए तो दूसरा बल्ब भी जला सकते हैं, तीसरा भी जला सकते हैं, चौथा भी जला सकते हैं, वो एडजस्ट हो जाता है। उसके लिए जगह तो नहीं चाहिए होता है ना। तो ठीक उसी तरह है आत्मा है, एक शरीर में दूसरी आत्मा भी प्रवेश कर सकती है। यह कहना यही है।
जैन दार्शनिकों के अनुसार यह सारा संसार अनंत जीवों से परिपूर्ण है। जीव का निवास केवल मनुष्यों, पशुओं और पेड़ पौधों में नहीं, बल्कि छोटे छोटे जीव जंतुओं, धातुओं, पत्थरों जैसे पदार्थों में भी होता है। जैन दर्शन में समस्त जीवों के दो श्रेणी माने गए हैं, मुक्त जीव और बद्ध जीव। जो ये जैन दार्शनिक हैं या इस प्रकार से मानते हैं कि जीव जो है बद्ध जीव और मुक्त जीव, दो प्रकार का जीव होता है और ये सब चीज़ों में पाया जाता है। थोड़ा सा देख लेते हैं मुक्त जीव और बद्ध जीव क्या होता है, इसको देखते हैं। देखिए, इनका कहना है मुक्त जीव उन आत्माओं को कहा जाता है जिन्होंने मोक्ष को प्राप्त कर लिया है, और बद्ध जीव इसके विपरीत उन आत्माओं को कहा जाता है जो बंधन ग्रस्त है। ठीक है, तो ये रहा, वो समझ में आ गया होगा। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।